परिचय।
मैडम, कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था?
दीप्ति कुतुब मीनार को कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा बनवाया गया था।
मैम, ये कुतुब मीनार कितनी ऊँची है?
यह बहत्तर दशमलव पाँच मीटर ऊँची है बेला।
इसका मतलब कुतुब मीनार 7250 सेंटीमीटर लंबी है। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ, मैडम?
तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो सुमित।
बच्चों, इस पाठ में आप भिन्नों को दशमलव के रूप में व्यक्त करने और उन पर कुछ बुनियादी संक्रियाओं को प्रदर्शित करने के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। भिन्नों को दशमलव संख्याओं के रूप में दर्शाना। दशमलव संख्याओं को विस्तृत रूप में व्यक्त करना। दशमलव संख्याओं को आरोही या अवरोही क्रम में लिखना। दशमलव संख्याओं को जोड़ना, घटाना, गुणा करना और विभाजन करना। भिन्न और दशमलव संख्याएँ। अप्रिता अपनी निजी डायरी के पृष्ठों को सजाने में व्यस्त है। उसकी डायरी के एक पेज की रेखाएँ पेज को दस बराबर भागों में विभक्त करती हैं। इस तरह हर भाग पेज का एक बटे दसवां हिस्सा दर्शाता है। एक बटे दस को शून्य दशमलव एक भी लिखा जा सकता है। अतः हम कह सकते हैं कि शून्य दशमलव एक एक बटे दस की दशमलव प्रस्तुति है। अप्रिता अपने स्कूल के जूते खरीदने अपने पिता के साथ जाती है। दुकान में जूते की कीमतों को दशमलव संख्या के रूप में लिखा गया था। वो आश्चर्य में पड़ गई कि कीमतों में दशमलव का क्या मतलब होता है। आइए देखते हैं। हम जानते हैं कि सौ पैसे मिलकर एक रुपया बनाते हैं। यानी दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि एक पैसा एक रुपए का एक बटा सौवां हिस्सा होता है। इसे शून्य दशमलव शून्य एक रुपए के रूप में भी लिखा जा सकता है। अतः पिचानवे पैसे एक रुपए का पिचानवे बटा सौवां हिस्सा होता है। हम पिचानवे पैसे को शून्य दशमलव पिचानवे रुपए के रूप में भी लिख सकते हैं। अतः जूतों की कीमत में दशमलव का मतलब पैसे से है। जब एक वस्तु के मूल्य को मुद्रा के पदों में व्यक्त किया जाता है, तब दशमलव का मतलब पैसे से होता है। दशमलव प्रस्तुति।
वास्तविक जीवन में हम लंबाइयों और परिमाणों का वर्णन करने के लिए दशमलव का प्रयोग बहुत अधिक करते हैं। आइए अब हम तरल राशियों, ठोस राशियों और लंबाइयों को दशमलव के रूप में दर्शाते हैं। तरल राशियाँ। सविता की माँ उससे मदर डेयरी से आधा लीटर दूध की थैली लाने के लिए कहती हैं। जब वो इसे खरीदने के लिए गई तो बूथ पर बैठा आदमी उसे एक 500 मिलीलीटर की थैली दे देता है। सविता उलझन में पड़ जाती है कि क्या 500 मिलीलीटर और आधा लीटर बराबर होता है। इस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम होने के लिए हमें सबसे पहले तरल पदार्थों को मापने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इकाइयों को समझना चाहिए। आइए एक नज़र डालते हैं। एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर होता है। अतः एक मिलीलीटर बराबर एक बटे एक हज़ार लीटर, जो कि शून्य दशमलव शून्य शून्य एक लीटर के बराबर होगा। एक किलोलीटर बराबर एक हज़ार लीटर होता है। अतः एक लीटर बराबर एक बटे एक हज़ार किलोलीटर, जो कि शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोलीटर होगा। अब हम सविता के भ्रम की स्थिति पर फिर से आते हैं। 500 मिलीलीटर बराबर 500 बटे एक हज़ार लीटर होता है, जो कि पाँच बटे दस लीटर यानी शून्य दशमलव पाँच या एक बटे दो लीटर लिखा जा सकता है। अतः 500 मिलीलीटर दूध और आधा लीटर दूध बराबर होता है। सविता को ये जानकर राहत मिली। ठोस राशियाँ। अक्षय अपनी माँ के साथ सब्ज़ी बाज़ार गया। वहाँ उसने देखा कि उसकी माँ 250 ग्राम और 500 ग्राम अलग-अलग सब्ज़ियाँ खरीदती है। वह खरीदी गई राशियों को किलोग्राम में बताना चाहता है। ऐसा करने में सक्षम होने के लिए अक्षय को सबसे पहले ठोस राशियों की मात्रा को मापने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इकाइयों को समझना होगा। एक ग्राम बराबर एक हज़ार मिलीग्राम होता है, इसलिए एक मिलीग्राम बराबर एक बटे एक हज़ार ग्राम, जो कि शून्य दशमलव शून्य शून्य एक ग्राम होगा। एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम होता है, इसलिए एक ग्राम बराबर एक बटे एक हज़ार किलोग्राम, जो कि शून्य दशमलव शून्य शून्य। आओ खेलें। कॉलम क का कॉलम ख से मिलान करें।
दशमलव संख्याओं की तुलना। दशमलवों को बेहतर ढंग से समझने के लिए हम अब निम्न की सहायता से दशमलव संख्याओं की तुलना कर सकते हैं। विस्तृत रूप और आरोही या अवरोही क्रम से। आइए कुछ उदाहरणों को देखते हैं। विस्तृत रूप से, करण ने एक पेन बीस दशमलव पाँच शून्य रुपए का खरीदा, जबकि रवि ने एक पेन बीस दशमलव शून्य पाँच रुपए का खरीदा। किसका पेन सबसे ज़्यादा महँगा है? करण के पेन की कीमत बीस दशमलव पाँच शून्य रुपए है, जो कि बराबर है बीस रुपए और पचास पैसे के। रवि के पेन की कीमत बीस दशमलव शून्य पाँच रुपए है, जो कि बराबर है बीस रुपए और पाँच पैसे के। चूँकि हम जानते हैं कि बीस रुपए और पचास पैसे बड़े हैं बीस रुपए और पाँच पैसे से, अतः करण का पेन अधिक महँगा है। आइए एक और समस्या को देखते हैं। रवीना के परिवार में प्रतिदिन दो दशमलव पाँच लीटर दूध की खपत होती है। उसकी दोस्त करीना के परिवार में प्रतिदिन 2000 मिलीलीटर दूध की खपत होती है। कौन से परिवार में अधिक दूध की खपत होती है? रवीना के परिवार द्वारा खर्च किया गया दूध 2.5 लीटर है, जो कि 2 लीटर और 500 मिलीलीटर के बराबर है। करीना के परिवार द्वारा खर्च किया गया दूध 2000 मिलीलीटर है, जो कि बराबर है 2000 बटे 1000 लीटर यानी 2 लीटर के। हम जानते हैं कि 2 लीटर और 500 मिलीलीटर बड़ा होता है 2 लीटर से। इस तरह रवीना का परिवार करीना के परिवार से अधिक दूध की खपत करता है। आरोही या अवरोही क्रम। निशांत, मुकुल, पीयूष और परीक्षित ने क्रमशः तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच पाँच, तीन दशमलव चार पाँच और तीन दशमलव शून्य पाँच किलो आम खरीदे। किसने आम की अधिकतम और न्यूनतम मात्रा खरीदी? आइए सबसे पहले दशमलव राशियों को अवरोही क्रम यानी मानों के घटते क्रम में जमाते हैं। दशमलव संख्याएँ हैं तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच पाँच, तीन दशमलव चार पाँच, तीन दशमलव शून्य पाँच।
आइए हम संख्याओं को फिर से लिखते हैं। आओ खेलें। दशमलव संख्याओं को रिक्त स्थानों में आरोही क्रम में उठाकर रखें। दशमलवों पर संक्रियाएँ। हम अब दशमलव संख्याओं पर निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं का प्रदर्शन करते हैं। जोड़, घटा, गुणा एवं भाग। आइए हम अपनी अगली स्क्रीन में उपर्युक्त गणितीय संक्रियाओं को देखते हैं। जोड़। जया ने अपने घर पर एक पारिवारिक समारोह के लिए 50 लीटर खाना पकाने का तेल, 32.5 लीटर दूध और 41.25 लीटर रस खरीदा है। उसके द्वारा लीटर में खरीदी गई कुल मात्रा कितनी है? खाना पकाने का तेल खरीदा गया पचास दशमलव शून्य शून्य लीटर, दूध खरीदा गया बत्तीस दशमलव पाँच शून्य लीटर, रस खरीदा गया इकतालीस दशमलव दो पाँच लीटर। हम कुल खरीदी गई मात्रा प्राप्त करने के लिए तीनों राशियों को जोड़ते हैं, जो एक सौ तेईस दशमलव सात पाँच लीटर प्राप्त होता है। जया ने कुल एक सौ तेईस दशमलव सात पाँच लीटर सामान खरीदा। घटाव। श्री नारायण बयालीस हजार तीन सौ पैंतालीस दशमलव सात नौ रुपए वेतन कमाते हैं। इस वेतन में से वह भविष्य निधि में दो हजार तीन सौ सत्रह दशमलव पाँच दो रुपए का अंशदान करते हैं और कर यानी टैक्स के रूप में चार हजार तीन सौ चौदह दशमलव दो पाँच रुपए चुकाते हैं। तो बताइए, श्री नारायण का शेष वेतन क्या है? भविष्य निधि का अंशदान दो हजार तीन सौ सत्रह दशमलव पाँच दो रुपए है। टैक्स का भुगतान चार हजार तीन सौ चौदह दशमलव दो पाँच रुपए है। हम कुल कटौती प्राप्त करने के लिए दोनों राशियों को जोड़ते हैं, जो छह हजार छह सौ इकतीस दशमलव सात सात रुपए प्राप्त होती है। कुल अर्जित वेतन बयालीस हजार तीन सौ पैंतालीस दशमलव सात नौ रुपए है। हम शेष वेतन प्राप्त करने के लिए अर्जित वेतन में से कुल कटौती को घटाते हैं और पैंतीस हजार सात सौ चौदह दशमलव शून्य दो रुपए प्राप्त करते हैं। कटौती के बाद श्री नारायण के पास पैंतीस हजार सात सौ चौदह दशमलव शून्य दो रुपए शेष बचते हैं।
गुणा। रजत की कार एक लीटर पेट्रोल में 12.5 किलोमीटर की दूरी तय करती है। कार 5.5 लीटर पेट्रोल में कितनी दूरी तय करेगी? 5.5 लीटर में तय की गई दूरी बराबर है 12.5 गुणे 5.5 के। सबसे पहले हम 125 को 5 से गुणा करते हैं, फिर हम 125 को 50 से गुणा करते हैं। हम 6875 प्राप्त करने के लिए दोनों गुणनफलों को जोड़ते हैं। क्योंकि दशमलव बिंदु के बाद दो अंक हैं, एक 12.5 में और दूसरा 5.5 में। हम दाएँ से दो अंकों तक गिनते हैं और परिणाम में सात से पहले एक दशमलव बिंदु लगाते हैं। अतः कार 5.5 लीटर पेट्रोल में अड़सठ दशमलव सात पाँच किलोमीटर की दूरी तय करेगी। विभाजन। अरुणा सात दशमलव पाँच किलोग्राम चीनी खरीदती है और इस पर दो सौ तीस दशमलव छह सौ पच्चीस खर्च करती है। एक किलो चीनी की कीमत ज्ञात कीजिए। सात दशमलव पाँच किलोग्राम चीनी की कीमत दो सौ तीस दशमलव छह दो पाँच रुपए है। एक किलोग्राम चीनी की कीमत बराबर होगी दो सौ तीस दशमलव छह दो पाँच भाग सात दशमलव पाँच के। दो सौ तीस दशमलव छह दो पाँच को सात दशमलव पाँच से विभाजित करने के लिए हम सबसे पहले अंश और हर में दस का गुणा करके हर का दशमलव बिंदु हटाते हैं। दस का गुणा करने से दशमलव बिंदु एक अंक दाईं ओर चला जाता है। अतः अब हम 2306.25 को पिछहत्तर से विभाजित करते हैं। दिखाए अनुसार दोनों संख्याओं को नीचे लिखें। 2306.25 के दो अंकों यानी 23 को एक साथ लिखिए। 23 पिछहत्तर से बहुत छोटा है। अब पहले तीन अंकों यानी 230 को एक साथ लिखें। 230 पिछहत्तर से काफ़ी बड़ा है और पिछहत्तर से तीन बार में विभाजित किया जा सकता है। अतः तीन को दाईं तरफ़ लिखें और 225 को 230 के नीचे लिखें। घटाएँ और घटाव पाँच को नीचे लिखें। छह को नीचे लाएँ, नई संख्या छप्पन बनती है, जो पिछहत्तर से काफ़ी छोटी है। अतः शून्य को तीन के दाईं ओर लिखें और दो को भी नीचे लाएँ। क्योंकि दो दशमलव बिंदु के बाद की संख्या है, इसलिए शून्य के दाईं ओर दशमलव लगाएँ।
नई संख्या पाँच सौ बासठ बनती है, जिसे पिछहत्तर से सात बार विभाजित किया जा सकता है। घटाएँ और घटाव सैंतीस को नीचे लिखें। पाँच को नीचे लाएँ, नई संख्या तीन सौ पिछहत्तर बनती है। ये पाँच से पूर्णतया विभाज्य है। पाँच को सात के दाईं ओर लिखें और तीन सौ पिछहत्तर को तीन सौ पिछहत्तर के नीचे लिखें। घटाएँ, क्योंकि घटाव शून्य है, अतः विभाजन समाप्ति को दर्शाने के लिए अंत में क्रॉस का चिन्ह लगाएँ। अतः एक किलो चीनी की कीमत तीस दशमलव सात पाँच रुपए है। आओ खेलें। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें तथा सही विकल्प पर क्लिक करें। हमने क्या चर्चा की? भिन्नों को दशमलव संख्याओं में व्यक्त किया जा सकता है। तरल पदार्थों को मापने की इकाइयाँ एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर, एक मिलीलीटर बराबर एक बटे एक हज़ार लीटर, जो कि बराबर होता है शून्य दशमलव शून्य शून्य एक लीटर के। एक किलोलीटर बराबर एक हज़ार लीटर, एक लीटर बराबर एक बटे एक हज़ार किलोलीटर, जो कि बराबर होता है शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोलीटर के। ठोस पदार्थों को मापने की इकाइयाँ एक ग्राम बराबर एक हज़ार मिलीग्राम, एक मिलीग्राम बराबर एक बटे एक हज़ार ग्राम बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक ग्राम, एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम, एक ग्राम बराबर एक बटे एक हज़ार किलोग्राम बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोग्राम। लंबाई को मापने की इकाइयाँ एक सेंटीमीटर बराबर दस मिलीमीटर, एक मिलीमीटर बराबर एक बटे दस सेंटीमीटर बराबर शून्य दशमलव एक सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर एक बटे सौ मीटर बराबर शून्य दशमलव शून्य एक मीटर, एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, एक मीटर बराबर एक बटे एक हज़ार किलोमीटर बराबर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक किलोमीटर।